हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय पर्यावरण अध्ययन कक्षा तीन सप्ताह इक्कीस की WORKSHEET. आज का उपविषय है बच्चों पाठ सोलह खेल खेल में। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पहला प्रश्न है बच्चों, रिक्त स्थान भरें। आनंद के लिए नियमित रूप से खेल आ, खेले जाने वाली गतिविधियों को हमारी क्या कहते हैं? शौक कहा जाता है, जिसे हम नियमित रूप से खेलते हैं। ठीक है, घर के बाहर खेले जाने वाले खेलों को क्या कहते हैं बच्चों? आउटडोर खेल। ठीक है, आउटडोर खेल, बाहर खेले जाने वाले खेल। और घर के अंदर खेले जाने वाले खेल इंडोर खेल या घर के अंदर खेले जाने वाले खेल। हॉप स्कॉच का दूसरा नाम क्या है बच्चों? हॉप स्कॉच का दूसरा नाम है स्टापू। खेल हमें शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ बनाए रखता है। अगला है बच्चों प्रश्न दो, निम्नलिखित खेलों को आउटडोर गेम यानी कि घर के खे, बाहर खेले जाने वाले खेल और इंडोर गेम घर के अंदर खेले जाने वाले खेल में वर्गीकृत करें। तो बच्चों बाहर खेले जाने वाले खेल इनमें से कौन-कौन से हैं? तो देखिए बच्चों, गिल्ली डंडा, कबड्डी, क्रिकेट, फुटबॉल, कुश्ती, बैडमिंटन। ठीक है, और घर के अंदर खेले जाने वाले खेल हैं लूडो, सांप सीढ़ी, शतरंज और कैरम। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है बच्चों, निम्न खिलाड़ियों के नाम लिखिए, ये किस खेल से जुड़े हैं? तो देखिए बच्चों, आपको खिलाड़ी के चित्र दिया गया है, फोटो दी गई है, आपको बताना है कि ये कौन सा खिलाड़ी है, कौन से खेल से ये जुड़े हैं। तो पहला है महेंद्र सिंह धोनी, ये बच्चों क्रिकेट खेल से जुड़े हैं। दूसरा है बच्चों साइना नेहवाल। ठीक है बच्चों, आप सभी को पिक्चर दिखाई दे रही होगी। ये है बैडमिंटन से जुड़ी हुई। ठीक है बच्चों, अगला है बच्चों गीता फोगट। गीता फोगाट, ये है कुश्ती से। अगला है बच्चों विश्वनाथन आनंद। आनंद बच्चों ये शतरंज के खिलाड़ी हैं। ठीक है, ये है बच्चों मैरी कॉम, आप सभी मैरी कॉम को जानते ही होंगे। ये बच्चों मुक्केबाजी खेल से जुड़ी हुई हैं। ठीक है, अगला है बच्चों प्रश्न चार, नीचे दिए गए चित्रों को ध्यानपूर्वक देखें और इन चित्रों में दर्शाई गई गतिविधियों के नाम लिखें। तो देखिए बच्चों, पहली गतिविधि में बच्चे क्या कर रहे हैं, नाच रहे हैं, तो ये नृत्य। दूसरी में बच्चा गा रहा है, तो यहाँ लिखेंगे गाना, गाना। देखिए बच्चों, तीसरी क्या कर रही है, तीसरी व्यायाम कर रही है, तो व्यायाम करना। अगला है बच्चों पौधों में पानी डालना। बच्चों ये चित्रकारी कर रहा है, यहाँ लिखेंगे चित्रकारी करना। ये सिलाई कर रही है, तो यहाँ लिखेंगे सिलाई करना। अगला देखिए बच्चों, ये क्या कर रही है, ये स्वेटर बुन रही है, तो यहाँ लिखेंगे बुनाई करना। ये पढ़ रही है, तो यहाँ लिखेंगे पढ़ना। और ये गिटार बजा रहा है, तो यहाँ लिखेंगे गिटार बजाना। इस तरह से आप सभी को इसे पूरा करना है। अगला है बच्चों जीवन कौशल संतुलित आहार, शरीर सौष्ठव मजबूती देने वाले। संतुलित आहार में दूसरे प्रकार का भोजन है शरीर को मजबूती देने वाले भोजन। बच्चों इससे पहले हमने ऊर्जा देने वाले भोजनों के बारे में पढ़ा था। शरीर सौष्ठव भोजन हमें अच्छी तरह से बढ़ने और हमारी मांसपेशियों के निर्माण में मदद करता है। ये प्रोटीन से भरपूर खाद्य पदार्थ है, जैसे दूध, सोयाबीन, अंडे, बीन्स, दालें, मेवे आदि।
ये खाद्य पदार्थ बच्चों के विकास, मस्तिष्क के विकास, मांसपेशियों के विकास और सीखने के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो बच्चों देखिए, विद्यार्थियों के लिए क्या गतिविधि दी गई है। अपने घर पर उपलब्ध पांच शरीर सौष्ठव मजबूती देने वाले खाद्य पदार्थों की सूची बनाइए। तो बच्चों कौन कौन से ऐसे खाद्य पदार्थ आपके घर में मिल जाएंगे? दूध, अंडा, दाल, मांस, सूखे मेवे। कोई एक बिना गैस के व्यंजन बनाएं। व्यंजन की सभी सामग्री स्वस्थ होनी चाहिए, स्वस्थ होनी चाहिए बच्चों। जो भी सामग्री आप बनाएं, व्यंजन बनाएंगे, उसकी सामग्री सभी हमारे शरीर के लिए स्वस्थ होनी चाहिए। आप अपने बड़ों की मदद ले सकते हैं, इसकी तस्वीर लें और अपने शिक्षक के साथ साझा करें। अगला है बच्चों प्रश्न तीन, भूमिका निभाने की गतिविधि। अपने आप को शरीर को मजबूती देने वाला भोजन माने, अपना महत्व बताते हुए एक मिनट का वीडियो बनाएं। तो जैसे बच्चों मैंने अपने आप को एक अंडा माना, यहाँ पे यहाँ लिखेंगे मैं एक अंडा हूँ, मैं सबको ताकत प्रदान करता हूँ, मैं शरीर को स्वस्थ व मजबूत रखने में मदद करता हूँ। इस तरह से बच्चों आपको करके और एक वीडियो बनानी है। ठीक है बच्चों। अगला है बच्चों संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। अपने जहाज के आने की प्रतीक्षा ना करें, स्वयं तैरकर उसके पास जाएं। बच्चों गैरी वुड ने ये कहा है। खाना पीना, दादाजी की या दादी जी की पसंद का खाना खाना, परिवार के साथ समय समय बोलने में कठिन शब्द टंग ट्विस्टर, इसे पांच बार जल्दी जल्दी बोलकर लगातार बोलकर देखें। खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह। दिन की गतिविधि, अपनी पुस्तकों और कॉपियों पर जिल्द चढ़ाना, बच्चों, ये गतिविधि आप सभी को करनी है। दैनिक दिनचर्या निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों, जो भी मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।